व्हाट्सअप पीपल, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? It's me Hamza and you are watching HT Reacts. Welcome back to the channel. उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे, खैर खैरियत से होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे। और टॉपिक हमारा है every intelligent person of Pakistan. तो देखते हैं भाई कितने इंटेलिजेंट लोग हैं हमारे मुल्क में। अह, वैसे तो बहुत ही हैं, लेकिन देख लेते हैं। तो वैसे मैं एक ये सोच रहा था हम फ्रीक्वेंसी कम कर देते हैं वीडियोस की, क्योंकि मैंने बताया था ना मैं पंद्रह दिन के लिए बाहर जा रहा हूँ, तो वीडियोस मुश्किल होंगी कर पाना या दिखा पाना, क्योंकि मैं बना भी लूँ तो इंटरनेट कनेक्टिविटी का इशू होने वाला है। तो सीन ऐसे है, मैं ये सोच रहा था कि हम ऑलरेडी जो है ना चार दिन एडवांस में चल रहे होते हैं, तो अगर हम दो के बजाय एक वीडियो पे आ जाएं तो हमारा ताल्लुक जुड़ा रहेगा, है ना। पता ना कमेंट सेक्शन में कैसी सजेशन है। इस तरह मैं ब्रेक भी ले लूँगा, लेकिन आपके साथ कनेक्ट भी रहूँगा। वीडियो का टाइटल जिस पर रिएक्ट करने वाले हैं वो ये है कि every intelligent person of Pakistan. चलो देखते हैं ये क्या सीन है। I am L से वीडियो है, लिंक डिस्क्रिप्शन में, चेकआउट करना। शुरू करते हैं, three to one and go.
PoK के गिलगित बाल्टिस्तान में हजारों लाखों लोग सड़कों पर उतरे हुए हैं।
आखिर क्यों?
देखा आपने लापरवाही का नतीजा।
गिलगित बल्तिस्तान और pakistan के आजाद कश्मीर में इस वक्त हड़ताल को एक महीना पूरा होने वाला है।
वो थी ना मूवमेंट थी इन्फ्लेशन को लेकर।
कश्मीर में ये जो कायरा साहब इंसानी हकूक़ की सूरत हाल बड़ी तशवीशनाक है।
कि गिलगित बल्तिस्तान या जो कश्मीर है वो इंडिया का नारा क्यों लगा रहा है, वो इंडिया की तरफ क्यों जाने की बात करते हैं?
जरा सुनिए।
आप जैसा कि आपको पता है कि pakistan के अंदर आजकल काफी हलचल मची हुई है।
महंगाई से तंग है।
एक तो बलूचिस्तान बॉर्डर पे, दूसरा पीओके के अंदर, तीसरा फाटा के अंदर, अफगानिस्तान, तालिबान, टीटीपी। ऐसे में पीओके से आवाजें बहुत बुलंद तरीन होती जा रही है कि हमें इंडिया की तरफ जाना है, हमें इंडिया में मिलना है।
हाँ जी।
आर पार जोड़ दो, करगिल रोड खोल दो, आर पार जोड़ दो।
पंजाब रह गया था, ये भी कहेगा कि हमें भी आज़ादी चाहिए।
मुल्क की सियासी और जो मुआशी सूरत हाल है वो कुछ ठीक नहीं है और मुल्क इस वक्त बहरानों में घिरा हुआ है, आपको पता है।
पंजाबी तो कहते ही हैं भाई हमें आज़ादी चाहिए।
महंगाई का तूफान है, मुल्क की मईशत की मईशत दिन ब दिन कमजोर हो रही है, सियासी अदम इस्तेहकाम मौजूद है, दहशतगर्दी फिर से सर उठा रही है, इतने बड़े चैलेंजेस के साथ
क्या करें?
pakistan इस वक्त बहुत कमजोर हालातों से गुजर रहा है।
बहुत नाजुक सूरत हाल है।
और इस मुहिम को pakistani आर्मी हमेशा दबाने की कोशिश करती है, पीछे भी दबाती आई है और आगे भी दबाने की कोशिश करेगी।
अब सोशल मीडिया का दौर है ना, बात आई
अंदर अगर इसी तरह जुगाड़िया जमहूरियत रही तो फिर यकीनन कोई भी pakistan को मुंह नहीं लगाएगा।
pakistan के साथ जो वर्ल्ड हमने जमहूरिया लगाया ना, ये बहुत बड़ी गलती हमने अपने स्टेट के साथ की है।
हाँ।
वाह भाई वाह।
बेसिकली अंग्रेज यहाँ से तो चला गया था, हम कहते हैं कि वो हमें आज़ादी दे के गया था, हमें आज़ादी दे के नहीं गया था, वो हमारी हरकतों से तंग आके चला गया था।
इस्लामी जमहूरिया गलती है ना, इस्लामी है ना जमहूरी है। आ, उसने कहा मैं अभी टपक जाता हूँ।
I am a proud Pakistani.
अगर इसी तरह ये लोग खामोशी से बिरयानी खाने में बिजी रहे या मौरूसियत को जमहूरियत मानते रहे तो फिर इनका मुकद्दर ये गुलामी है।
बिल्कुल है, बिल्कुल है, कोई दो राय नहीं।
जैसा कि आपको पता है pakistan जाहिलों का मुल्क है, इसको हम लोग प्यार से जहालिस्तान भी बोलते हैं, क्योंकि pakistan में एक जाहिल ढूंढोगे आपको सौ मिलेंगे, सौ ढूंढोगे हजार मिलेंगे, हजार ढूंढोगे लाख मिलेंगे, लाख ढूंढोगे करोड़ों मिलेंगे।
क्यों?
ऐसा है फिजा का प्यारा pakistan।
I am a proud Pakistani.
और बहुत सारे लोग हमेशा मुझे तनकीद करते हैं कि भाई सारे पाकिस्तानी जाहिल नहीं होते। मैं जानता हूँ, मैं भी मानता हूँ इस चीज़ को, लेकिन 99% पाकिस्तानी जाहिल होते हैं, लेकिन एक परसेंट पाकिस्तानी काफ़ी समझदार होते हैं, बुद्धिजीवी टाइप के होते हैं और समझ रखते हैं।
ये बात तो ठीक है वैसे।
और आज ऐसे ही बुद्धिजीवी को मैं आपके सामने लेके आया हूँ जिसको देखने के बाद में आपकी अंतरात्मा खुश हो जाएगी, क्योंकि इस भाई ने pakistan को धय धोबी पछाड़, धय धोबी पछाड़, धय धोबी पछाड़ करके पहला।
ये मुझे टॉन्ट लग रही है।
तो बिना देर किए चलते हैं pakistan।
चलिए।
ऐसे नहीं चलेगा।
जो आज़ाद कश्मीर को गिलगित बल्तिस्तान में जो हालात बने हुए हैं, इस पे आप क्या कहेंगे? हर सूबा टूटता हुआ कमजोर दिखाई दे रहा है हमें।
असल बात यह है कि किसी को भी ये अपना हक नहीं दे रहे।
अच्छा
हाँ।
ठीक है जी, महंगाई दिन ब दिन बढ़ रही है, रोजगार नहीं है। गिलगित बल्तिस्तान हमारा एक बहुत बड़ा इलाका है।
अरे भाई तुम्हारा नहीं है, हमारा है।
सर, अगर क- कश्मीर की बात करें, गिलगित बल्तिस्तान की बात करें, आप पाकिस्तानी, आपको अच्छे से पता है कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उन्हें कुछ भी नहीं देती, ना स्कूल है ना कारोबार है, और इसके साथ साथ उनके पास रोटी भी नहीं है खाने को।
हम्म, ये तो है।
और फिर जो है हम बात करते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान या जो कश्मीर है वो इंडिया का नारा क्यों लगा रहा है, वो इंडिया की तरफ क्यों जाने की बात करते हैं।
पीछे वाला कैसे देख रहा है जैसे पता नहीं क्या कर देगा ब्लैक सूट वाला।
हम मुसलसल इग्नोर करते हैं अपने सूबों को, फिर जब वो इंडिया के नारे लगाते हैं फिर हमें और तकलीफ होती है कि आप इंडिया क्यों कर रहे हैं।
गिलगित बल्तिस्तान के अंदर उनका जो लाइफस्टाइल है, उनकी जो ज़िंदगी का मामूल है, वो हमसे टफ है, वो हमसे आसान नहीं है। इसका तकाजा हम जब वहाँ पे सेहत के लिए जाते हैं तब हमें अंदाज़ा होता है।
हाँ, मौसम की सख्तियाँ भी हैं।
ठीक है, ये लोग बाहर क्यों निकलते हैं, लंदन के अंदर फैसले क्यों होते हैं? बेसिकली अंग्रेज़ यहाँ से तो चला गया था, हम कहते हैं कि वो हमें आज़ादी दे के गया था, हमें आज़ादी दे के नहीं गया था, वो हमारी हरकतों से तंग आके चला गया था।
अच्छा,
अब अगली बात कर लेते हैं, वो ये है कि आज़ादी हासिल की थी इंडिया ने।
हम तो बने थे।
उनके फ्रीडम फाइटर्स भी हम पढ़ते हैं। हाँ।
मुझे ये बताएं, क्या वहाँ पे उनके फैसले न्यू दिल्ली में होते हैं या जाके लंदन में होते हैं?
सर, न्यू दिल्ली में होती है, अट्ठाईस स्टेट देख ले, हर स्टेट पूरे pakistan से बेहतर चल रही है,
क्या उनके सूबे हमसे कम है या हमसे ज़्यादा है?
बहुत ज्यादा है।
क्या वहाँ पे मार्शल लॉ आया है या नहीं आया?
एक दफ़ा आया था शायद।
सर, अब तक तो नहीं आया।
दुनिया की बड़ी डेमोक्रेटिक पावर होने का सबूत कौन देती है?
नहीं आया, मुझे लगता है एक दफ़ा आया था।
इंडिया देती है।
वाह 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 मेरे भाई, मौज कर दी। पचास रुपए मेरी तरफ से इनाम भाई को।
हमारे यहाँ जो डेमोक्रेसी है वो बेसिकली डेमोक्रेसी है।
पचास रुपए मीन दो सौ रुपये पाकिस्तानी।
अभी भी आप देख रहे हैं ये जो गवर्नमेंट बनने जा रही है, क्या आपको लग रहा है कि जमहूरियत के तकाजे पूरे हो रहे हैं?
डेमोक्रेसी।
नहीं नहीं, जम्मू pakistan के साथ जो वर्ल्ड हमने जमहूरिया लगाया ना, ये बहुत बड़ी गलती हमने अपने स्टेट के साथ की है।
ये हमने नहीं नहीं नहीं, ये देखें, ए, आप इस पे परेशान ना हो, जो पन्नो ये लाल।
हाँ। हाँ।
यहाँ पे जो है ना वो मौरूसियत को हमने जमहूरियत किया हुआ है।
सही हो गया।
यहाँ पे डिक्टेटरशिप जो होती है उसको हमने मसीहा माना हुआ है। यहाँ पे जो एक्सट्रीमिस्ट लोग हैं उनको हमने मजहबी पंडित बनाया हुआ है।
हाँ जी।
ऐसे लोग pakistan में होंगे तो pakistan बर्बादी की तरफ जाने से रुकेगा, लेकिन अफसोस ऐसे गिनती के एक या दो परसेंट होंगे।
एक या दो परसेंट क्या बंटी भाई, बात सीधी सी है कि हम ना ऐसे लोगों को देखना भी नहीं चाहते। मैं आपको एक आम पाकिस्तानी की कहानी सुना रहा हूँ। आम पाकिस्तानी जब इस तरह के व्यूज़ सुनता है ना, वो आप पर ठप्पा लगाएगा ये गद्दार है, वो ठप्पा लगाएगा ये नॉन मुस्लिम है, वो ठप्पा लगाएगा कि ये बिका हुआ है, इसको जनाब दाने आते हैं इंडिया से, ये इसलिए इंडिया की बात कर रहे हैं। मतलब जो इन्हें सच बताने की कोशिश करता है उसको रिटर्न में गाली मिलती है। सीधी सी बात है, उसने ये बात कही ना कि आज़ाद तो इंडिया हुआ था, हमें तो बनाया गया था। मैंने हमेशा, आप एक डेढ़ साल से मुझे देख रहे हैं इस चैनल पे, मैंने क्या कहा है कि मुस्लिम लीग सिर्फ पावर में आना चाहती थी, इट वाज पावर पॉलिटिक्स। और कांग्रेस की सबसे बड़ी गलती है कि वो इन्हें अपने साथ मिला के रख नहीं सके। अगर कांग्रेस इन्हें किसी तरह कन्विंस कर देती ना कि ठीक है कि ये जो एरियाज़ होंगे ना, यहाँ पे हम आपके साथ हमेशा सीट एडजस्टमेंट करेंगे और यहाँ हमेशा आपकी हुकूमत बनाएंगे, मैं लिख के देने को तैयार हूँ, मुस्लिम लीग कभी भी ना कहती pakistan बनाओ। दे जस्ट वांटेड पावर, ठीक है, और उनको एक, एक ओहदे चाहिए थे, प्रोटोकॉल चाहिए था, तो इसलिए उन्होंने ये लकीर खिंचवाई। वरना वो कहाँ गई स्टेटमेंट के जो है ना 1930 इलाहाबाद का रेफरेंस दिया जाता है यहाँ के लोगों को कि अल्लामा इकबाल ने कहा कि जो है ना जो pakistan है ये पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान, इनको मिला के एक आज़ाद रियासत बना दी जाए जहाँ मुसलमानों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ हो। बात हो रही है मुसलमानों की। फिर कायद आज़म 1940 में कहते हैं दो कौमी नज़रिया, मुसलमान और हिंदू दो अलग अलग कौमें हैं, ये एक दूसरे के साथ नहीं रह सकती। अरे भाई हज़ार साल से तो रह रहे थे, अब क्या हुआ ऐसा? अच्छा चलो नहीं रह सकती। pakistan बनते ही पहली स्टेटमेंट क्या आ रही है? आपके गिरजाघर, आपके मंदिर महफूज हैं, तमाम अकलियतें यहाँ पे मजहबी आज़ादी के साथ रहें। तो भाई फिर रोला ही क्यों डाला था जब हिंदू, सिखों, ईसाइयों के साथ ही रहना था, तो फिर क्यों ये मुल्क बनाया? रह रहे थे ना पहले से ही, क्यों 10 लाख लोग मरवा दिए हिजरत के चक्कर में? तो दे, दे, दे जस्ट वांटेड पावर। और हुआ क्या कि वो कहते हैं ना, आ, बाप नंबरी बेटा दस नंबरी, हैं? तो वो फिर हुआ ना कि कायद आज़म ने मुल्क बनवाया, उसको टपका दिया और आगे डिक्टेटर्स और आने वालों ने संभाल लिए। आप देख लें जितने भी पॉलिटिक्स हो रही है pakistan में, कोई भी पार्टी हो, तहरीक इंसाफ हो, मुस्लिम लीग हो, पीपल पार्टी हो, जमात इस्लामी हो, व्हाट्सएवर, कोई भी उठा लें, बाप लीडर होता है, फिर बेटा होता है, फिर उसका बेटा होता है, बीच में जो है ना दो चार चेहरे तब्दील होते रहते हैं दाएं बाएं वाले, लेकिन सेंट्रल फिगर जो उस पार्टी को लीड कर रहे हो वो एक ही ख़ानदान चलता आ रहा है। इसको तो हमने जमहूरियत का नाम दिया हुआ है। अच्छा, तहरीक इंसाफ आई थी, ठीक है, इमरान खान अपना कोई बेटा नहीं लाया, लेकिन इमरान खान की बहनें पॉलिटिक्स में हैं, इमरान खान की बीवी पॉलिटिक्स में है, इमरान खान का भांजा पॉलिटिक्स में है, इमरान खान का चाचा पॉलिटिक्स में है, इमरान खान के भतीजे पॉलिटिक्स में, अब हर हर इसके आसपास के सारे रिश्तेदार पॉलिटिक्स में, और फिर जो ख़ानदान है वो भी सारे सियासी ख़ानदान है। इसको आप डेमोक्रेसी कैसे कहोगे? ये डेमोक्रेसी है, क्रेज़ी। बहरहाल हमारे दुखड़े तो ख़त्म होने नहीं है, क्योंकि कोई सुनता ही नहीं है, ना समझना चाहते इस चीज़ को। हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, अपनी दुआओं में हमें याद रखिएगा। मिलते हैं, सी यू गाइस।